नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Kalantar 2021 Annual Art Festival में स्वागत है। इससे पहले की वीडियो में हमने आपको यह बताया था कि आप कैसे Kalantar Art ट्रस्ट की वेबसाइट पर साइन अप कर सकते हैं, कैसे आप रजिस्ट्रेशन पेज पर जाकर अपनी एंट्रीज को रजिस्टर कर सकते हैं। पर पिछले कुछ दिनों में painting और राइटिंग कॉम्पिटिशन्स के दौरान हमारे सामने बहुत सारे प्रश्न आए जिनके उत्तर देना अत्यावश्यक है। दोस्तों, कुछ बातें आपको यहाँ पर नोट करनी होंगी। एक प्रश्न यह आया कि क्या हम अपनी एंट्रीज को ईमेल के जरिए भेज सकते हैं। दोस्तों, कृपया ध्यान रखिए कि यह कंपटीशन पूरे तरीके से ऑनलाइन है। इसकी जो भी एंट्रीज सबमिट होंगी वो Kalantar art dot O R G की वेबसाइट पर ही सबमिट की जाएंगी। किसी अन्य माध्यम से, चाहे वो ईमेल हो, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो व्हाट्सएप मैसेंजर हो, किसी भी माध्यम से यह एंट्रीज स्वीकार नहीं की जाएंगी। यह एंट्रीज सिर्फ Kalantar art dot O R G के रजिस्ट्रेशन फॉर्म के माध्यम से ही स्वीकार की जाएंगी। दोस्तों, यहाँ पर एक आवश्यक बात यह भी है कि painting और राइटिंग की एंट्रीज सबमिट करने की प्रक्रिया music और drama की एंट्रीज सबमिट करने की प्रक्रिया से थोड़ी भिन्न थी। इसलिए music और drama की एंट्रीज को सबमिट करने के लिए यह वीडियो बनाना और आपके सामने प्रस्तुत करना बेहद अनिवार्य था। दोस्तों, एक और समस्या जो हमने देखी है वो ये है कि कई पार्टिसिपेंट्स सिर्फ स्कूल का लेटर मिलते ही या फिर अपने सरकारी प्र, आ, सिर्फ स्कूल का लेटर मिलते ही या फिर अपने सरकारी पत्र के प्राप्त होते ही सीधे हमें कॉल करते हैं या फिर हमें मेल करते हैं कि आप हमें ये बताइए कि हमें इसमें कैसे रजिस्ट्रेशन करनी है। हमारा उन सबसे यह निवेदन है कि सबसे पहले इस कंपटीशन की सूचना मिलते ही आप सबसे पहले हमारी वेबसाइट पर जाकर इंस्ट्रक्शन पेज पर इंस्ट्रक्शन के वो 18 पॉइंट्स जरूर पढ़ें जिनमें आपको सबमिट करने की प्रक्रिया समझाई गई है। उसके अलावा हमारा साइन अप और रजिस्ट्रेशन करने वाला वीडियो भी देखें। इन दोनों चीजों को करने से आपको बहुत सारी चीजें आसान लगने लगेंगी। आपको यहाँ यह समझना जरूरी होगा कि यदि आप इन इंस्ट्रक्शंस को नहीं पढ़ेंगे और सीधे हमें कॉल करेंगे तो शायद हमारे लिए आप सभी की सहायता करना मुश्किल हो जाएगा। अतः आप सबसे निवेदन है कि आप इंस्ट्रक्शंस मिलते ही Kalantar art dot O R G website पर जाकर इस पूरी प्रक्रिया को, अर्थात Kalantar 2021 Annual Art Festival में प्रतिभागी होने की प्रक्रिया का वीडियो देखें, संबंधित इंस्ट्रक्शन पेज को पढ़ें और उसके बाद यदि आपको कोई समस्या नजर आती है तो उस संबंधित समस्या को हमें ईमेल के जरिए बताएं, जिससे कि हम ईमेल के द्वारा ही आपकी समस्या का समाधान कर सकें। इससे हमारा समय भी सार्थकता से उपयोग होगा और आप भी प्रक्रिया को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। तो आइए चलते हैं उस प्रक्रिया को समझने कि हम music और drama की एंट्रीज को कैसे Kalantar Art की वेबसाइट पर रजिस्टर कर सकते हैं। इसके अलावा painting और राइटिंग के सबमिशन से कैसे ये drama और music का सबमिशन अलग है। दोस्तों, यहाँ पर यह समझ लेना बहुत आवश्यक है कि painting और राइटिंग की इमेज या पीडीएफ फाइल का मैक्सिमम साइज 5 एमबी था, जबकि music या drama की वीडियो बनाते समय उसका साइज 200 से लेकर 800 एमबी या फिर 1 जीबी तक भी हो सकता है। इसीलिए यह आवश्यक है कि ये सबमिशन आप गूगल ड्राइव के थ्रू Kalantar Art ट्रस्ट को शेयर करें। इसके साथ ही यह भी आवश्यक है कि आप यह समझ लें कि music या drama दोनों की वीडियो की न्यूनतम अवधि यानी मीडियम ड्यूरेशन थ्री मिनट्स और अधिकतम अवधि यानी कि मैक्सिमम ड्यूरेशन फाइव मिनट्स रखी गई है। तीन मिनट से कम की अवधि की एंट्री हमारे लिए अमान्य होगी और पांच मिनट से अधिक की अवधि की एंट्री भी हमारे लिए अमान्य होगी। इसीलिए आपकी प्रतिभागी एंट्रियां तीन मिनट से पांच मिनट के बीच की ही वीडियो होनी चाहिए, चाहे वो संगीत की वीडियो हो या drama की वीडियो हो। आपको अपनी योजना इस प्रकार बनानी है कि समय सीमा का अनुपालन हो पाए। दोस्तों, जब आपने Kalantar Art ट्रस्ट की वेबसाइट पर साइन अप कर लिया है और जब आपने दोबारा अपनी एंट्री को सबमिट करने के लिए साइन इन किया तो आपको यह पेज देखने को मिलेगा। इस पेज में माय रजिस्ट्रेशन, न्यू रजिस्ट्रेशन और लॉग आउट, यह तीन लिंक्स दिए हैं। आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपके पास यह फॉर्म ओपन होगा। इस फॉर्म को ओपन करने पर आपको kalantar 2021 सिलेक्ट करना है, फिर music या drama सिलेक्ट करके अपना एज ग्रुप सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर यह ध्यान देना है कि आपको अपना ग्रुप नेम डालना है और एक ग्रुप लीडर का नाम डालना है। ग्रुप लीडर के नाम के अगेंस्ट जो डेट ऑफ बर्थ आएगी, वही डेट ऑफ बर्थ आपको डेट ऑफ बर्थ की फील्ड में एंटर करनी है और यहाँ पर कि डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर आपको यह भी ध्यान देना है कि डेट ऑफ बर्थ सभी प्रतिभागियों की, चाहे वो music में हो या drama में, आपको यह ध्यान देना है कि सभी प्रतिभागी उसी एज ग्रुप को फॉलो करते हों। यदि एक भी प्रतिभागी उस एज ग्रुप से अलग हुआ तो आपकी एंट्री कैंसिल हो जाएगी। यहाँ पर आपने अपनी सारी डिटेल्स एंटर की, जैसे कि आपका मदर्स नेम, फादर्स नेम और एड्रेस लाइन, ये सारी चीजें।
अपनी एंट्री
और इसके बाद बहुत विशेष बात यह है कि आपको अपनी एंट्री को अटैच कैसे करना है और हमारे साथ शेयर कैसे करना है। क्योंकि एड्रेस या कि father's name, mother's name, date of birth, ये कैसे फिल करना है ये हम आपको पिछली वीडियो में बता चुके हैं, इसलिए हम इसको अधिक डिटेल में नहीं बताएंगे। आपने अपनी ज़रूरी जानकारियां हमारी वेबसाइट में डाल दी। उसके बाद बारी आती है आपकी एंट्री को अटैच करने की। यहाँ एंट्री अटैच करने का मुख्य भाग आपको समझना होगा, जैसा कि हमने पहले बताया कि ये फाइल्स हैवी होंगी, इसीलिए आपको अपनी music या drama की वीडियो को अपनी गूगल ड्राइव में अपलोड करना है। उसके बाद गूगल ड्राइव पर अपलोडेड उस फाइल को आपको हमारे Kalantar art trust at Gmail dot com के ईमेल एड्रेस पर शेयर करना है। वो प्रक्रिया हम आपको यहाँ दिखा रहे हैं। ये मान लीजिए आपने अपनी फाइल को यहाँ पर अपलोड कर दिया है। अब आप शेयर पर क्लिक करेंगे। शेयर पर क्लिक करने के बाद आप Kalantar art trust at Gmail dot com type करेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद आपके पास तीन ऑप्शंस आते हैं, व्यू, कमेंट और एडिट। आपको एडिट सिलेक्ट करना है। एडिटर सिलेक्ट करने के बाद आपको मैनेज एक्सेस करना है, जिसमें कि आपको हमें रेस्ट्रिक्टेड एक्सेस में रखना है और Kalantar Art ट्रस्ट को वो परमिशन देनी है कि वो आपकी फाइल को यूज कर सके एडिटर की तरह। इसके बाद आपको लिंक जनरेट करनी है। लिंक में आपको आपको उस फाइल का लिंक मिल जाएगा जिस जिसको कि आपको हमारी वेबसाइट पर शेयर करना है और उसके साथ ही इस पेज का स्क्रीनशॉट आपको खींचना है, जिसमें कि ये दिखे कि आपने अपनी फाइल को Kalantar art trust at Gmail dot com पर शेयर कर दिया है। अब आप यहाँ पर आकर इस टेक्स्ट बॉक्स में अपनी उस वीडियो की यूआरएल लिंक को पेस्ट कर देंगे और चूज फाइल पर क्लिक करके आप अपने आप अपनी गैलरी से उस स्क्रीनशॉट को यहाँ पर अटैच करेंगे, जिससे कि यह समझ में आ जाए कि आपने Kalantar art trust at Gmail dot com पर यह फाइल शेयर की है। यह करने के बाद आप एक बार पुनः चेक करेंगे कि आपने सारी फील्ड्स की एंट्री सही तरीके से भरी है या नहीं। उसके बाद I accept the terms and conditions पर क्लिक करने के बाद आप रजिस्टर बटन पर क्लिक करेंगे तो आपकी एंट्री Kalantar Art ट्रस्ट के Kalantar 2021 annual art festival में दर्ज हो जाएगी। दोस्तों, यहाँ पर कुछ विशेष बातें मैं आपको पुनः बता देता हूँ कि हमारी वेबसाइट पर एंट्री सबमिट करने पर ही आपकी एंट्री हमारे लिए मान्य होगी। यहाँ कुछ लोगों ने यह भी पूछा कि क्या हमें यहाँ पर अपने गाने गाकर सबमिट करने हैं,
यहाँ पर आपका यह भी।
यानी अपने कोई भी गाने गाकर सबमिट करने हैं। यहाँ पर आपको यह भी जानना आवश्यक है कि आपके कोई भी गाना गाने पर आपकी एंट्री मान्य नहीं होगी। हमने आपको अपनी एज ग्रुप के हिसाब से चार टॉपिक्स दिए हैं और उन चार टॉपिक्स में से एक चुनकर ही आपको उसके ऊपर गाना बनाना है और गाना गाना है और हो सके तो संगीत के साथ गाना गाना है। drama के केस में अपने दिए हुए चार टॉपिक्स में से किसी एक टॉपिक को दर्शाते हुए भी आपको अपनी drama की वीडियो बनानी है और वही सबमिट करनी है। एक प्रश्न हमारे सामने यह भी आया कि music या drama प्रतियोगिता में मैक्सिमम कितने लोगों का ग्रुप पार्ट ले सकता है। दोस्तों, आप यहाँ नोट करें कि हमें इस बात से कोई भी परहेज नहीं है कि आप दो लोग मिलकर music क्रिएट कर रहे हैं या आप अकेले गाना लिख भी रहे हैं और क्रिएट कर रहे हैं, या आप अकेले ही एक ग्रामेटिक फॉर्म में उस कॉन्सेप्ट को प्रेजेंट कर रहे हैं। और इस बात से भी परहेज नहीं है कि आपकी drama की एंट्री में या फिर आपके music कॉम्पोजिशन में 10, 15, 20 या फिर उससे भी अधिक लोग शामिल हुए हैं। drama और music की इस प्रतियोगिता को रखने का उद्देश्य ना सिर्फ आपके भीतर छिपी कला की प्रतिभा को बाहर लाना है, बल्कि आपके भीतर टीम स्किल्स को भी डेवलप करना है। इसलिए आप जितने अच्छे तरीके से टीम कोऑर्डिनेशन के साथ इस प्रतियोगिता में भाग लेंगे, उतना ही आपके इस प्रतियोगिता के विजेता बनने के चांसेस ज्यादा हैं। कुछ संस्थाओं के रिप्रेजेंटेटिव्स का यह भी प्रश्न आया कि क्या हम अपनी संस्थाओं से सिर्फ एक ही बार प्रतिभाग कर सकते हैं। यहाँ पर फिर से आपको यह समझना आवश्यक है कि यदि आप एक संस्था को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो आपकी संस्था में हो सकता है कि चार बच्चों या फिर चार अध्यापकों ने अलग ग्रुप बना लिया हो या कुछ क्लासेस के अलग ग्रुप बने हों। तो आप किसी भी संस्था से जुड़े हों, आप एक से अधिक कितने भी प्रतिभाग कर सकते हैं। बस शर्त यह है कि हर एक एंट्री में कोई भी पार्टिसिपेंट रिपीट नहीं होना चाहिए। उदाहरण के तौर पर यदि वन, टू, थ्री, फोर यह चार व्यक्ति किसी music प्रतियोगिता में प्रतिभाग कर रहे हैं तो फाइव, सिक्स, सेवन, एट तो प्रतिभाग कर सकते हैं, लेकिन वन, सिक्स, सेवन, एट या फिर टू, थ्री, सेवन, एट यह व्यक्ति प्रतिभाग नहीं कर सकते हैं। अर्थात नई टीमों में वन, टू, थ्री या फोर में से कोई भी मेंबर नहीं हो सकता। जो व्यक्ति किसी एक ग्रुप का हिस्सा बन चुके हैं वह व्यक्ति किसी दूसरे ग्रुप में उसी प्रतियोगिता का हिस्सा नहीं बन सकते हैं। पर वो संस्था अपने यहाँ विद्यमान अलग-अलग कलाओं का ग्रुप बनाकर विभिन्न प्रतिभाग कर सकती है।
दोस्तों, फिर अगला प्रश्न यह भी आया कि इस प्रतियोगिता में पब्लिक वोटिंग की क्या इंपॉर्टेंस है। तो यहाँ पर यह बताना आवश्यक है कि जब आप अपनी music की वीडियो को गूगल ड्राइव पर Kalantar art trust at Gmail dot com की ईमेल एड्रेस पर एडिटर की अथॉरिटीज़ के साथ शेयर करेंगे, उसके बाद हम आपकी उस वीडियो को डाउनलोड करके Kalantar Art ट्रस्ट के फेसबुक पेज पर डालेंगे। उस फेसबुक पेज पर डाली गई वीडियो पर number of likes, number of comments और नंबर ऑफ शेयर्स, इन तीनों को ऐड करके आपके पब्लिक ओपिनियन को समझा जाएगा और स्टडी किया जाएगा। और उसके बाद उस स्कोर को हमारी इंटरनल ज्यूरी की मार्किंग से मैच कराते हुए हमारे दिए हुए फॉर्मूला के अनुसार हम विजेता का निर्णय करेंगे। Music की वीडियो हम Kalantar Art ट्रस्ट के फेसबुक पेज पर डालेंगे, पर drama की वीडियो को हम Kalantar Art ट्रस्ट के यूट्यूब चैनल डालेंगे। Music वीडियोस की तरह ही drama में भी पब्लिक वोटिंग की वेटेज है। सभी प्रतियोगिताओं में Kalantar का निर्णय अंतिम होगा और इसमें हम कोई भी ऑब्जेक्शन एक्सेप्ट नहीं करेंगे। दिए हुए स्केड्यूल के बीच की गई पब्लिक वोटिंग को ही मान्य समझा जाएगा। Music और drama की वीडियोस की वोटिंग के लिए आप हमारे इंस्ट्रक्शंस में स्केड्यूल्स को देख सकते हैं। पब्लिक वोटिंग की शुरुआत एंट्री सबमिशन के अंतिम दिन के बाद ही होगी। आशा है अब आप पूरी प्रक्रिया को समझ चुके हैं। यदि फिर भी आपको कोई संदेह हो तो कृपया kalantar art at Rediffmail dot com पर अपनी क्वेरीज भेजें।